हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है ribosome. It is a very important topic for class 8, 9, 11। तो आज हम लोग बात करते हैं Ribosome की। तो जैसा कि आप बोर्ड पे देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है Ribosome. Ribosome को हम लोग किस नाम से जानते हैं? Protein factory of a cell के नाम से जानते हैं। तो यहाँ ये याद रखिएगा, ये बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में, वेरी शॉर्ट में, कि protein factory of a cell किसको कहते हैं। तो याद रखिए, protein factory of a cell हम लोग Ribosome को बोलते हैं। दूसरा क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, Ribosome को डिस्कवर्ड किसने किया है? तो ribosome was discovered by George E Palade. तो बुक्स में अक्सर क्या होता है, सिर्फ इतना नाम दिया रहता है, तो पूरा नाम क्या है? जॉर्ज ई पैलेट। तो ये याद रखें आप। तीसरी चीज़ है इसकी डेफिनेशन क्या होती है। तो अगर कोई आपसे डेफिनेशन पूछता है कि Ribosome की डेफिनेशन क्या है, तो आप बता सकते हैं कि ribosome are most important cell organelles, यानी जो भी हमारी प्रोकैरियोटिक eukaryotic cells होती हैं उसमें Ribosome जो होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट सेल ऑर्गेनेल्स होता है। Ribosome जो होता है बना होता है किस चीज़ से बनता है? आरएनए एंड प्रोटीन। आरएनए और प्रोटीन से मिलकर क्या होता है? Ribosome बना होता है। और ये Ribosome जो होता है वो कन्वर्ट कर देता है, यानी आरएनए और प्रोटीन जो है मिलकर क्या करते हैं, इसको कन्वर्ट कर देते हैं। तो जेनेटिक कोड जो है वो अमीनो एसिड की चेन फॉर्म में बनना शुरू हो जाते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं? Ribosome बोलते हैं। तो आप अगर पर्टिकुलर कोई आपसे डेफिनेशन पूछता है Ribosome की, तो आप ये डेफिनेशन बता सकते हैं क्या, ribosome are the most important cell organelles composed of RNA and protein that convert genetic code into chain of amino acid. तो ये हमारी Ribosome की डेफिनेशन हो सकती है। Ribosome जो होता है, जैसा कि मैंने कहा कि आरएनए और प्रोटीन से मिलकर बना होता है, तो 62% क्या होता है, Ribosome जो होते हैं वो कंपोज किस चीज़ से होते हैं, वो आरएनए से बने होते हैं, और बाकी जो रेस्ट पार्ट जो बचता है वो प्रोटीन से मिलकर बना होता है। ठीक है, प्रोकैरियोट और यूकैरियोट्स जो होते हैं, प्रोकैरियोट्स में सेवेंटी एस टाइप का Ribosome होता है, यूकैरियोट्स में क्या होता है, एट्टी एस टाइप का Ribosome पाया जाता है। तो जो भी ये सेवेंटी एस टाइप के Ribosomes होते हैं प्रोकैरियोटिक, तो ये डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। अगर सेवेंटी एस Ribosome जो होता है, इसकी सब यूनिट जो होती हैं, तो दो सब यूनिट हुई सेवेंटी एस और एट्टी एस, और इनकी भी अंदर के दो पार्ट होते हैं। सेवेंटी एस जो सब यूनिट होती है वो डिवाइड होती है फिफ्टी एस और थर्टी एस। एट्टी एस जो होता है वो आपका जो होता है किसमें डिवाइड होता है, सिक्सटी एस और फोर्टी एस में ये डिवाइड होता है। उसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट है होता है Ribosome का फंक्शन। तो Ribosome का फंक्शन क्या है? सबसे इम्पॉर्टेंट फंक्शन यही होता है कि सभी को मालूम होता है भाई Ribosome क्या करता है, प्रोटीन को बनाने का काम करता है। तो इसका इम्पॉर्टेंट रोल है प्रोटीन का synthesis करना, इसीलिए protein factory of a cell के नाम से Ribosome को जाना जाता है। फिर कहा गया है it assemble amino acid to form protein that are essential to carry out cellular function. किसी भी सेल के अंदर जो भी सेलुलर एक्टिविटीज़ होती हैं उसको परफॉर्म करने के लिए क्या होता है, प्रोटीन की ज़रूरत होती है। अगर बॉडी के अंदर कोई भी चीज़ डैमेज हो गई है या उसको रिपेयरिंग की ज़रूरत, तो उसको क्या चाहिए, प्रोटीन। तो प्रोटीन को बनने के लिए, असेंबल करने के लिए प्रोटीन कौन बनाता है, Ribosome बनाता है। It assemble amino acid. Amino acid क्या होते हैं, इकट्ठे होते चले जाते हैं और वो प्रोटीन बनाना शुरू कर देते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है, सेल के अंदर बाकी जो भी सेलुलर फंक्शंस होते हैं वो होना शुरू हो जाते हैं। थर्ड पॉइंट की बात करें, डीएनए जो होता है वो प्रोड्यूस करता है एमआरएनए। किस प्रोसेस से, डीएनए ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस से क्या होता है, डीएनए जो है एमआरएनए को प्रोड्यूस करता है, यानी मैसेंजर आरएनए को वो क्या करता है, प्रोड्यूस करता है। तो स्टूडेंट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपकी क्लास एट्थ के लिए, नाइन्थ के लिए, इलेवेंथ के लिए और आपके मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए। तो स्टूडेंट इसको बहुत अच्छे तरह से आप इसको लर्न करें, तैयार करें। Okay, thank you.